जो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एट्थ क्लास का और जो उसका लेसन है वो है lesson number two. Lesson number one की एक्सरसाइज और translation जो है ना वो कंप्लीट अपलोड हो चुकी है मेरे चैनल पर, आप जाके उसको देख सकते हैं। और जो दूसरा लेसन है उसका नाम है अ ग्रेट विर्चू। ग्रेट का मतलब होता है अजीम और बहुत बड़ा, और विर्चू का मतलब होता है नेकी, यानी कि एक अजीम नेकी। तो आइए इसके पहले पैराग्राफ से स्टार्ट करते हैं। Once there was an old man who lived in a forest. एक दफ़ा एक बूढ़ा आदमी था जो जंगल में रहता था। He lived there all alone in a small hut. वो तन्हे तन्हा एक छोटी सी झोंपड़ी में रहता था। He was thin, lean and in rags. वो दुबला पतला और फटे हुए कपड़ों में था। But was very kind and noble. मगर रहम दिल और बहुत शरीफ था। He always liked to help others. वो हमेशा दूसरों की मदद करना पसंद करता था। वन नाइट, एक रात, there there came a terrible storm. Terrible कहते हैं खौफनाक और स्टॉर्म के स्टॉर्म कहते हैं तूफान को। In the forest there one night there came a terrible storm in the forest. एक रात जंगल में एक खौफनाक तूफान आया। फॉलोड बाय हैवी रेन, उसके बाद मूसलाधार बारिश हुई। The old man was busy in his work. बूढ़ा आदमी अपने काम में मसरूफ़ था। When he heard a knock at the door, जब उसने दरवाजे पर एक दस्तक सुनी। He opened the door, उसने दरवाज़ा खोला। And there stood before him a gentleman, और उसने अपने सामने एक शरीफ आदमी को खड़ा पाया। Who spoke to him thus, जो इस तरह उसके साथ मुखातिब हुआ। सर, जनाब, I am a hunter, मैं एक शिकारी हूँ। हंटर कहते हैं शिकारी को और जेंटलमैन कहते हैं शरीफ आदमी। I came to the forest to hunt, मैं जंगल में शिकार करने आया था। But due to this storm, मगर इस तूफ़ान की वजह से, एंड द हैवी रेन, और मूसलाधार बारिश की वजह से, it is not possible for me to hunt, मेरे लिए शिकार करना मुश्किल मुमकिन नहीं है। अच्छा जी, फिर से देख लेते हैं इसको। Sir I am a hunter, जनाब मैं एक शिकारी हूँ। I came to the forest to hunt, मैं जंगल में शिकार करने आया था। Due to this storm and the heavy rain it is not possible for me to hunt, ये मेरे लिए मुमकिन नहीं कि मैं इस तूफ़ान और मूसलाधार बारिश में शिकार कर सकूं। I can not go back either, मैं वापस भी नहीं जा सकता। I am looking for shelter, मैं पनाह के लिए तलाश कर रहा हूँ या मैं पनाह के लिए आया हूँ। I shall be grateful, मैं शुक्रगुजार हूँगा। If you could let me spend the night here, अगर आप मुझे यहाँ पर रात गुजारने देंगे। The pious old man without any hesitation asked him to step in. बूढ़े नेक आदमी ने बगैर किसी हिचकिचाहट के उसको अंदर आने के लिए कहा। He gave him a towel to dry himself. उसने उसको खुद को खुश्क करने के लिए एक तौलिया दिया। He then gave him a cup of hot milk to drink. उसने उसको गरम दूध का प्याला पीने के लिए दिया। उसको उसने पीने के लिए गरम दूध का प्याला पेश किया। The hunter looked around. शिकारी ने इधर उधर देखा। It was a small hut with small bed. ये एक छोटी सी झोपड़ी है जिसमें एक बिस्तर है। ये एक छोटी सी, एक छोटे से बिस्तर के साथ झोपड़ी है। या आप इसको इस तरह से भी कर सकते हैं, It was a small hut with one small bed है, विद स्मॉल बेड। ये एक छोटे से बिस्तर के साथ एक छोटी सी झोपड़ी थी। Only one person could sleep on it. सिर्फ एक आदमी ही इसके ऊपर सो सकता था। Sir, this is a very small hut. जनाब, ये तो बहुत ही छोटी झोपड़ी है। And there is hardly for and there is hardly room for two. और यहाँ मुश्किल से दो के लिए जगह है। How are we going to spend the night here, the two of us? हम दोनों यहाँ ये रात किस तरह गुजारेंगे? Said the hunter. शिकारी ने कहा। The pious old man said, बूढ़े नेक आदमी ने कहा, ट्रू, सच है, this is small hut, very small indeed. ये छोटी झोपड़ी है, बल्कि बहुत ही छोटी है। But if one has the will, one can change. अगर किसी एक की रजामंदी हो तो इंतज़ाम किया जा सकता है। The hunter was satisfied with this answer. शिकारी इस जवाब के साथ बिल्कुल मुतमईन हो गया। He started drinking the milk. उसने दूध को पीना शुरू कर दिया। There was another knock at the door. दरवाजे पर दूसरी दस्तक सुनाई दी। This time it was even louder. इस टाइम कदरे ज़ोर से थी। The old man opened the door. बूढ़े आदमी ने दरवाज़ा खोला। Now it was a farmer asking for shelter. इस मर्तबा एक किसान था जो पनाह के लिए सवाल कर रहा था। सर जनाब, I am a farmer, मैं एक किसान हूँ। But in this heavy rain, मगर इस मूसलाधार बारिश में, there isn't a thing that I can do, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। I can't even go home, हत्ता कि मैं घर भी नहीं जा सकता। Could you please give me shelter for the night, क्या आप मुझे एक रात के लिए यहाँ पर पनाह दे सकते हैं? The old man allowed the farmer to come in. बूढ़े आदमी ने किसान को अंदर आने की इजाज़त दी। He offered him a glass of milk. उसने उसको दूध का एक गिलास पेश किया। नाउ अब, there were three men instead of two in that small hut. अब उस झोंपड़ी में दो की बजाय तीन आदमी थे। The farmer was surprised. किसान बहुत हैरान था। He said, उसने कहा, Sir, this is a small hut. जनाब, ये एक छोटी झोंपड़ी है। You already have a guest. आपके पास पहले ही एक मेहमान है। How are we going to spend the night in this small hut? हम किस तरह इस छोटी सी झोंपड़ी में रात गुजारेंगे? The old man told the farmer, बूढ़े आदमी ने किसान को बताया, that in case they could not sleep they could at least sit all night. अगरचे वो सो नहीं पाएंगे मगर कम अज़ कम वो रात बैठकर गुजार सकते हैं। The weather outside was become even harsher. बाहर का मौसम बाहर का मौसम बतदरीज ख़राब होता जा रहा था। Someone knocked very hard at the door again. किसी ने दरवाजे पर दोबारा ज़ोर से दस्तक दी। The pious old man moved to open the door. बूढ़ा नेक आदमी दरवाज़ा खोलने के लिए आगे बढ़ा। The farmer however asked him not to do so. ताहम किसान ने उसे ऐसा करने से मना किया। There is hardly any room for three of us in this hut. इस झोंपड़ी में हम तीन के लिए बड़ी मुश्किल से ही जगह है। How could we accommodate any more people? हम और लोगों को मज़ीद यहाँ पर कैसे आने दे सकते हैं?
The old man was very kind and generous. बूढ़ा आदमी बहुत ही रहमदिल और सखी था। He could not see people in trouble. वो लोगों को मुश्किल में नहीं देख सकता था। He was always ready to share with others whatever he had. वो हमेशा जो उसके पास था दूसरों के साथ बांटने के लिए हमेशा तैयार रहता था। He said to the farmer, उसने किसान से कहा, the weather the weather the weather was bad outside, बाहर का मौसम बहुत ही ख़राब है। You wanted shelter, तुम्हें पनाह चाहिए थी। You knocked at my door, तुमने मेरे दरवाजे पर दस्तक दी। And I open it for you, मैंने उसे तुम्हारे लिए खोला। जस्ट इमेजिन, फ़र्ज़ करें, what might have happened if I had not allowed you in, अगर मैं आपको अंदर आने की इजाज़त ना देता तो क्या होता। The knocking at the door continued, दरवाजे पर दस्तक जारी थी। The old man didn't wait to hear the farmer any more. बूढ़ा आदमी किसान को मज़ीद सुनने के लिए इंतज़ार नहीं कर सकता था। And rushed to open the door, और दरवाजे को खोलने के लिए दौड़ा। This time there was mother with her two small children. इस मर्तबा एक औरत अपने दो बच्चों अपने दो छोटे बच्चों के हमराह थी। शिवरिंग विद कोल्ड, जो सर्दी से कांप रहे थे। ओल्ड मैन आस्क्ड देम, बूढ़े आदमी ने उनसे पूछा, to come in at once, पहले आप अंदर आ जाएं। And said to the farmer, और फार्मर से और किसान और किसान से कहा, नाउ सी, अब देखो, what would have happened to the little children in cold stormy night. आप इन्हें देखो, इस सर्दी और तूफानी रात में इन बच्चों के साथ क्या होता। The farmer felt guilty, farmer ने खुद को फार्मर शर्मिंदा हुआ, सॉरी किसान, फार्मर नहीं किसान। The farmer felt guilty, किसान शर्मिंदा हुआ। And apologized to the old man, और बूढ़े आदमी से माजरत की। I am very sorry sir, जनाब मैं जनाब मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं बहुत माजरत ख्वाह हूँ। I was selfish, मैं खुद गर्ज हो गया था। Please forgive me, मुझे माफ़ कर दीजिए। I'll never say such things again, मैं दोबारा ऐसी चीज़ें कभी नहीं करूँगा।
या मैं दोबारा इस तरह से कभी नहीं करूँगा। The whole crowd spent the stormy night standing in that little hut. तमाम जो उस झोंपड़ी में थे, पूरी की पूरी तूफ़ानी रात उसी झोंपड़ी में खड़े होकर गुजारी। They chatted about all sorts of things. उन्होंने तमाम मौज़ूआत के मुतल्लिक गुफ्तगू की। And praised the kindness of their host, और अपने मेज़बान की रहम दिली की तारीफ़ की। The old man set an example of a great virtue to be followed. बूढ़े आदमी ने हम तमाम के लिए अमल करने के लिए अजीम नेकी की एक उम्दा मिसाल कायम की। सो व्यूअर्स, जो आज का हमारा जो ये पहला दूसरा बल्कि जो लेसन था इस एट्थ क्लास का, वो हमने ट्रांसलेट कर दिया। और इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल जो इस हवाले से हमारी जो दूसरी वीडियो होगी जो इसकी एक्सरसाइज के लिए होगी, वो इंशाअल्लाह जो है ना वो बहुत जल्द आप तक मैं पहुंचा दूंगा। एट द एंड वही बात कहूँगा कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि इस तरह की वीडियोस आपको दोबारा नहीं मिलेंगी। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको इस तरह से इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। शुक्रिया।